क्या आप airtel 5G data use करना चाहते हैं, वो भी फ्री में अनलिमिटेड, तो आप आसानी से यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपने फ़ोन में airtel 5g setting करने होंगे, airtel 5g activate करने होंगे। सो चलिए इस वीडियो में जानते हैं airtel 5g activate कैसे कर सकते हैं ताकि हम airtel 5G unlimited data use कर पाएँ। सो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद सर्च बार पर सर्च करना है एयरटेल थैंक्स ऐप। इसके बाद आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन करेंगे। जैसे कि आप यहाँ देखें, मैं इंस्टॉल कर लिया। इंस्टॉल करने के बाद ओपन बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं आपका ये ऐप ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप अपना यहाँ पर फ़ोन नंबर को डालेंगे, जो आपका एयरटेल मोबाइल नंबर है, आप यहाँ एंटर करेंगे। चल मैं फटाफट एंटर करने के बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करता हूँ। इसके बाद इस नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी ऑटोमेटिक भी फिल हो सकता है, अदरवाइज मैन्युअली एंटर करने के बाद आप यहाँ देखेंगे वेलकम लिखकर आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, नेक्स्ट कर देना है। इस तरह से अलाउ परमिशन दे करके सभी अलाउ परमिशन को दे देंगे। देने के बाद आप यहाँ देखिएगा इस तरह होम पेज आ जाएगा। आ जाने के बाद अब आपको यहाँ ऊपर की ओर करना है। इस तरह इस तरह करेंगे ऊपर की ओर तो आपको यहाँ मिल जाएगा 5G plus claim unlimited 5G। अब आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने आ जाएंगे इस तरह से, जो कि 5G यहाँ डेटा फ्री में मिलेगा लिखा हुआ है। आप यहाँ देखिए जीरो रुपया है। और यहाँ सबसे नीचे देखिए क्लेम नाउ का ऑप्शन है। आपको यहाँ क्लिक करने के बाद वेट करना है। वेट करते हैं तो आपके सामने आ जाएंगे रिक्वेस्ट सक्सेसफुली। अब आप यहाँ देखिए अनलिमिटेड 5G डेटा फ्री हो चुका है, एक्टिव हो चुका है। मैं इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ चेक योर 5G readiness पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करते हैं आपके सामने चेक हो जाएगा। और यहाँ पर देखिएगा 5G हैंडसेट आपका होना चाहिए, यानी आपका स्मार्टफोन 5G होना चाहिए, तभी आपका यहाँ आएगा ग्रेट न्यूज़ और यहाँ लिखकर आ जाएगा यू आर 5G रेडी. अब आप यहाँ 5G इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपका रेडी हो चुका है। और आपको यहीं पर वीडियो एंड नहीं करनी है, कुछ और सेटिंग्स करने हैं। मोबाइल सेटिंग में चले जानते हैं वो कौन से सेटिंग्स है। आपको यहाँ बैंक आ जाना है। बैंक आ जाने के बाद आप अपने फ़ोन में मोबाइल सेटिंग को ओपन करने हैं। चल मैं करता हूँ। इस तरह खोज कर सेटिंग ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ देखेंगे नेटवर्क एंड इंटरनेट या आपके मोबाइल में सिम नेटवर्क मिलेगा, आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आ जाएगा SIM card and mobile network पर क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ना मिले तो आपको यहाँ सिम कार्ड इन्फो जरूर मिलेगा, आपको उसी पर क्लिक करना है, कोई एक सिम पर। चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ SIM card and mobile network पर। अब आप यहाँ देखिए दो सिम नीचे है, मैं यहाँ पर सिम टू पर क्लिक करता हूँ क्योंकि Airtel का सिम है। इसके बाद आपको यहाँ रोमिंग को ऑन करना है। इस तरह क्लिक करके ऑन करने के बाद प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है। इसके बाद 5G पर क्लिक करके छोड़ देंगे। इसके बाद आपको यहाँ बैक आ जाना है। आपका सेटिंग कंप्लीट हो गया है। अब आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। चले मैं अपने मोबाइल को रीस्टार्ट करता हूँ, इसके बाद ऑन करता हूँ। रीस्टार्ट करने के बाद आप यहाँ देखिए दिख रहा होगा 5G हो चुका है, airtel 5G दिखा रहा है। अब मैं 5G इस्तेमाल कर सकता हूँ। इस तरह आप airtel 5G activate करके इस्तेमाल कर सकते हो।